वेल्कम बेक टू माई चैनल दू नॉलेज जंग्शन उमीद करता हूं फ्रेंड्स कि आप स्वस्थ होंगे और मस्थ होंगे आज की वीडियो में आप सभी से मैं शटर स्पीड क्या होता है वो बताने जा रहा होंगो ये वीडियो उनके लिए एंट्रेस्टेड होगी जो फोटोग्राफी शीखना चाते हैं वीडियो को इन तक देखेगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा चलिए, देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं किसी भी कैमरा में शटर सबसे जरूरी हिस्सा होता है जो कि यह तै करता है कि कितने समय तक लाइट इमेज सेंसर पर पड़े जिसको की शटर रिलीज बटन से कंट्रूर किया जाता है शटर के खुलने और बंद होने के समय को शटर स्पीट की सेटिंग की मदद से सेट किया जाता है शटर स्पीट का सीधा सा मतलब है लाइट के सेंसर पर पड़ने वाला समय या जिस समय के लिए शटल खुलता और बंद होता है वही शटल स्पीड होता है जैसे अगर हमें किसी तेजी से बहते हुए जहरने की एक ऐसी पिक्चर लेनी हो जिसमें की एक-एक बूद दिखाई पड़े या किसी नल से निकलने वाले पानी की बूदों को कैप्चर करना हो तो उसके लिए हमें हाई शटल स्पीड में इस पिक्चर को लेना होगा ठीक वैसे ही अगर हमें किसी नदी के बहते हुए पानी की ऐसी तस्वीर लेनी हो जिसमें नदी का पानी बहते हुए दूद की तरह दिखे जिसे के मिलकी इफेक्ट करते हैं तो उसके लिए हमें लो शटर स्पीड में फोटो लेना होगा शटर स्पीड दो चीजों को नियंद्रित करता है सब्जेक्ट की मूमेंट और लाइट के कंट्रोल को एक बटा एक चोपचीज रुके हुए स्टील सब्जेक्ट के लिए बेस्ट है यहां एक बटा एक सोपचीज का मतलब सेकेंड के एक सोपचीज में हिस्से में ली गए फोटो से है एक बटा 2000 तेजी से मूव करने करती हुई किसी ओबजेक्ट या किसी खिलाडी की फोटो लेने के लिए ये शटर स्पीट बहतर होता है तेज रोशनी में शटर स्पीट ज़्यादा रखना चाहिए मतलब की शटर के खुलने और बंद होने का समय ज़्यादा होना चाहिए जिससे की कैमरे के सिंसर पर लाइट कम जाए और एक बढ़िया पिक्चर हम ले पाए अगर आपको शटर स्पीट को समझने में कुछ कनफ्यूजन हो रहा है तो इसे ऐसे याद रखें कि जब शटर स्पीट का नंबर कम होगा तो शटर स्पीट कम हो जाएगा और जब शटर स्पीट कम होगा तब शटर ज़्यादा समय के लिए खुलेगा और हम एक अच्छी पिक्चर ले पाएंगे I hope आप सभी को समझ आ गया होगा कि शटर स्पीट क्या होता है So please चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and कमेंट कीजिए मिलते हैं अब नए वीडियो में कुछ नए नॉलेजिस के साथ Thank you, have a nice day Thank you